Hello friends, मैं हूं Vineet Pandey और आप सभी का स्वागत है greenexe consulting के आज के Video में। दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं और मेरे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सबसे पहला जो काम करिएगा वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसके बाद आपको आगे जितने भी वीडियोस आएंगे उसके नोटिफिकेशन आसानी से मिलेंगे और आप अपनी लर्निंग को बढ़ा सकते हो, क्योंकि मेरे चैनल पे बहुत सारे टेक्निकल और अपने प्रोफेशनल करियर ग्रोथ को बढ़ाने से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहते हैं। तो दोस्तों, आज के Video में हम लोग बात करने वाले हैं DFMEA and PFMEA के बारे में। दोस्तों, अगर आप किसी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में काम कर रहे हो और खासतौर से अगर आप ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में काम कर रहे हो तो ये PFMEA और DFMEA word आपने कई बार सुना होगा। इवन अगर आप ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में नहीं हो बट किसी मैन्युफैक्चरिंग में हो, like precise manufacturing, auto space engineering या किसी भी प्रिसीजन मैन्युफैक्चरिंग में हो, तो वहां पे PFMEA और DFMEA का यूज किया जाता है। दोस्तों, ये एक ऐसा कोर टूल है जो कभी भी प्रोडक्ट को डेवलप करते वक्त या प्रोडक्ट के फ्यूचर में आने वाले फेलियर मोड को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है। तो सबसे पहले हम इसको समझेंगे कि दोनों है क्या और फिर इसके डिफरेंशिएशन क्या है वो भी समझेंगे और इसके फॉर्मेट्स के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं FMEA का पर्पस है क्या। सो DFMEA और PFMEA से पहले आता है FMEA। FMEA को अगर हम देखें तो इसको बोलते हैं failure mode and effect analysis. So failure के मोड को आइडेंटिफाई करना और उसका इफेक्ट क्या होगा उसका एनालिसिस करना ही FMEA कहलाता है। So this is a team oriented systematic qualitative analytical method. ये एक क्वालिटेटिव एनालिटिकल मेथड है जो कि किस लिए बनाया गया है? Evaluate the potential technical risk of failure of a product और प्रोसेस। आपके प्रोडक्ट या प्रोसेस में किस तरह के पोटेंशियल टेक्निकल रिस्क आ सकते हैं उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, उसको जज करने के लिए इस मेथड को बनाया गया है। उसके साथ साथ उस फेलियर का कॉज क्या है, यानी कि वो क्यों हो रहा है और उसका इफेक्ट क्या होगा फ्यूचर में, इसका भी हम लोग एनालिसिस करते हैं। साथ ही साथ ये भी आइडेंटिफाई करते हैं कि उस फेलियर को रोकने के लिए कौन-कौन से हम प्रिवेंटिव एंड डिटेक्टिव एक्शन कर सकते हैं, उसको हम लोग इस FMEA में डॉक्यूमेंट करते हैं और साथ ही साथ एक्शन लेते हैं to reduce the risk. So केवल डॉक्यूमेंट नहीं करना है, उस एक्शंस को रिकमेंड किया जाता है कि अब कौन सा एक्शन लिया जाए जिससे इस फेलियर को रिड्यूस किया जा सके, उसके चांस को, उसके अकरेंस को, उसके रेटिंग को ओवरऑल कैसे रिड्यूस किया जा सकता है, ये हम लोग FMEA में डिस्कस करते हैं। तो जैसा मैंने बताया FMEA दो तरीके के होते हैं। One is PFMEA। PFMEA को वैसे लोग potential failure mode and effect analysis कहते हैं, लेकिन यहाँ पे PFMEA का मतलब है प्रोसेस। पोटेंशियल तो है दोनों में, बट PFMEA का मतलब होता है process failure mode and effect analysis. इसका मतलब है कि आपके प्रोडक्ट में मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के कारण से कौन से फेलियर हो सकते हैं उसको हम लोग PFMEA में आइडेंटिफाई करते हैं। सो मान के चलते हैं आपका एक प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को बनाने में पांच अलग-अलग प्रोसेस काम करते हैं, step one, step two, step three, step four, step five, five process.
तो जब हम इस प्रोडक्ट को बनाएंगे उसमें पहले प्रोसेस पे कौन-कौन से फेलियर मोड आइडेंटिफाई हो सकते हैं, दूसरे प्रोसेस में किस कौन-कौन से फेलियर मोड जनरेट हो सकते हैं, तीसरे में कौन-कौन से फेलियर मोड जनरेट हो सकते हैं। इस तरीके से पांचों प्रोसेस पे कौन-कौन से फेलियर मोड जनरेट होंगे, उसका इफेक्ट क्या होगा, उसका हम लोग एनालिसिस करते हैं और उसके बाद हम लोग प्रिवेंटिव एंड डिटेक्टिव एक्शन लेते हैं। सो ये हो गया मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस से related potential failure mode. Now DFMEA होता है design failure mode and effect analysis, मतलब आपके प्रोडक्ट डिजाइन में ऐसी क्या खामियां हैं, ऐसी क्या कमियां हैं जिसके कारण से फ्यूचर में कोई फेलियर जनरेट हो सकता है और जनरेट होने के कारण से आपके ओवरऑल कस्टमर पे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, ये हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं DFMEA में। तो इसका मतलब अगर प्रोडक्ट के डिजाइन को रोबस्ट बनाया जाए, प्रोडक्ट के डिजाइन में इस तरह के चेंजेस किए जाएं या उसके ओवरऑल स्पेसिफिकेशन में, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स में चेंजेस किए जाएं, तो हो सकता है ये फेलियर मोड ना आए। ये हम लोग DFMEA में कंसीडर करते हैं और उससे रिलेटेड एक्शन लेते हैं during DFMEA design. Okay, so now difference की अगर हम बात करें PFMEA DFMEA में क्या है, तो PFMEA जैसा कि मैंने बताया ये होता है process failure mode and effect analysis, यानी कि प्रोसेस में आने वाले फेलियर मोड और उसका इफेक्ट का एनालिसिस किया जाता है। जबकि DFMEA की बात करें तो वो है design failure mode and effect analysis, यानी कि प्रोडक्ट के डिजाइन में क्या फेलियर मोड आ सकता है उसका इफेक्ट एनालिसिस किया जाता है। PFMEA फोकस करता है आपके मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस फेलियर पे, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में क्या फेलियर आएगा, जबकि DFMEA फोकस करता है प्रोडक्ट के डिजाइन में क्या फेलियर आएगा। PFMEA की बात करें तो PFMEA हर उस कंपनी को करना होता है जो मैन्युफैक्चरिंग कर रही है, यानी कि अगर आपकी कंपनी प्रोडक्ट बना रही है तो आपको PFMEA जरूरी हो जा सकता होता है। और DFMEA की बात करें तो DFMEA उस कंपनी के लिए एप्लीकेबल है जो प्रोडक्ट का डिजाइन भी कर रही है। तो मान लो आपकी कंपनी डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग दोनों कर रही है तो आपके लिए DFMEA और PFMEA दोनों एप्लीकेबल होगा। लेकिन अगर आप डिजाइन कस्टमर से लेते हैं और फिर प्रोडक्ट बनाते हैं तो आपके लिए केवल PFMEA एप्लीकेबल होगा। Now PFMEA में you can avoid the potential failure while improving the process design. तो आपको प्रोसेस के डिजाइन को इंप्रूव करना है, प्रोसेस के स्टेप्स को इंप्रूव करना है PFMEA की सहायता से। जबकि DFMEA आपको कहता है प्रोडक्ट के डिजाइन को इंप्रूव करो सो दैट प्रोडक्ट में फेलियर ना आए। PFMEA में जो भी प्रिवेंशन हम करते हैं वो प्रोसेस में करते हैं, जबकि DFMEA में जो प्रिवेंशन हम करते हैं वो प्रोडक्ट में करते हैं। This is the basic difference between PFMEA and DFMEA. Now बात करते हैं AIAG VDA FMEA आने के बाद दोनों ही फॉर्मेट में चेंजेस हुए। तो क्या चेंजेस हुए अगर आप देखो तो जो DFMEA का फॉर्मेट है ये पूरा DFMEA का फॉर्मेट सेवन स्टेप्स में डिवाइड हो गया है। तो पहला स्टेप तो है ऊपर basic information of project and product. Then second step बात करता है स्ट्रक्चर एनालिसिस की, जो कि है स्टेप टू। उसके बाद तीसरा स्टेप बात करता है फंक्शन एनालिसिस की, जो कि है स्टेप थ्री। फिर चौथा स्टेप बात करता है फेलियर एनालिसिस, जो कि है स्टेप फोर। फिर पांचवा स्टेप बात करता है रिस्क एनालिसिस की, एंड उसके बाद नेक्स्ट स्टेप बात करता है जो कि है ऑप्टिमाइजेशन, जहां पे हम रिकमेंड करते हैं एक्शन। दोस्तों अगर आप DFMEA PFMEA के बारे में डिटेल में जाना चाहते हो तो आप मेरे चैनल पे जाइएगा, दोनों का डिटेल वीडियो भी मैंने बना रखा है। नाउ बात करते हैं DFMEA की। तो DFMEA क्या कहता है? DFMEA में again step one is common for project information, product information. Step two बात करता है स्ट्रक्चर एनालिसिस की, जहां पे आपको स्ट्रक्चर एनालिसिस उससे डिफरेंट है। अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ प्रोसेस आइटम, प्रोसेस स्टेप्स की बात करता है, बट DFMEA में बात करता है higher level, focus element, lower level. Then step three function analysis है, बट इसके कंटेंट चेंज हो जाते हैं। स्टेप फोर फेलियर एनालिसिस है, इसके कंटेंट सेम है। रिस्क एनालिसिस स्टेप फाइव जो कि सेम है, एंड उसके बाद ऑप्टिमाइजेशन आता है स्टेप सिक्स। तो दोस्तों इस तरीके से PFMEA और DFMEA में डिफरेंस है। आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना चाहिए जब आपका इंटरव्यूअर या आपकी कंपनी में आपका ऑडिटर पूछता है PFMEA और DFMEA में क्या डिफरेंस है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब तो आपने कर ही दिया होगा। Thank you, good day, good bye.